नमस्कार, मैं हूँ अभिशेक चंद्रा और आप देख रहे हैं LifeCities.in LifeCities के न्यूजरूम से इस पल की सबसे बड़ी ब्रेकिंग खबर ब्रेकिंग खबर कॉंग्रेस खेमेस की तरफ से आ रही है, कॉंग्रेस के नेता अशोक गहलोत की तरफ से आ रही है अशोक गहलोत फिलहाल पटना दोरे पे हैं और पटना में उन्होंने एक बहुत बड़ा बयान दे दिया है जिससे की RJD नाराज हो सकती है अशोक गहलोत ने कहा है कि RJD से बात करना, RJD से संबंद रखना या फिर जेडियू से भी बात करना कॉंग्रेस की मजबूरी बन गई है अशोक गहलोत ने इस बात को अंडरलाइन करते हुए कहा है कि आज की तारीक में हम अकेले अपने बल पे चुनाव नहीं लड़ सकते ये हमारे लिए चिंता जनक बात है कॉंग्रेस को खुद अपने बलबूते पर अपने सहारही चनाव लड़ना चाहिए ना कि किसे अलाइंस पार्टनर के साथ बहुत ही विस्तारिट धंग से अशोक गहलोत ने इस बात को कही है एक बहुत बड़ी बात कही है जो कि कहीं ने कहीं आरजेडी को जरूर परिशान कर सकता है आरजेडी के साथ संबन को लेकर के कॉंग्रेस के बड़े नेता अशोक गहलोत जो कि फिलहाल बिहार के दोरे पे हैं पटना के दोरे पे हैं उन्होंने एक बड़ा बयान दे दिया है अशोग गहलोट का ये भी मानना है कि देश भर में कॉंगरेस के बहुत सारे निताओं की उम्र बहुत ज़्यादा हो गई है तो ये कहीन के एक इशारा है कि अशोग गहलोट चाहते हैं राहूल गानी चाहते हैं कि नई पीड़ी के जो नए नेता है उन्हें ही मौका दिया जाए अशोग गहलोट ने साफ तोर पे कहा है कि कॉंगरेस में बहुत सारे ऐसे नेता हैं जिनकी उम्र बहुत ज़्यादा हो रही है केवल इतना ही में अशोग गहलोट ने आरजेडी के साथ आलाइंस की बार या फिर जेडियू से जो बातचीत करने की तमाम संभावनाएं आ रही है उस पर भी खुल कर कहा गहलोट का मानना है कि ये कॉंग्रेस के लिए बहुत भी खराब है कि उसे आरजेडी के जो गहलोट ने एक बड़ी बात कही है बड़ा बयान दिया है कि कॉंग्रेस को अपने बलबूते ही चुनाव लड़ने पर विचार किया जाना चाहिए जेडियू से बातचीत करना या फिर आरजेडी के साथ संबंद मिनाना उसकी मजबूरी है लाइफ सिटीज के पटना नीजरूम से मेरे यानि अविशेक चंद्रा के साथ इतना ही नमस्कार